हेलो दोस्तों, आप लोग कैसे हैं? आप लोग का स्वागत है हमारे channel DXB electrical learning में। आप जो यहाँ पे ड्राइंग देख रहे हैं ऊपर में, ये ड्राइंग इंटरलॉकिंग के बारे में है। इंटरलॉकिंग का कनेक्शन कैसे करते हैं आज इस वीडियो में इसके बारे में बताने वाला हूँ। तो अगर हमारा वीडियो अच्छा लगेगा तो हमारे वीडियो को लाइक करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। सबसे पहले इस ड्राइंग में आप देखेंगे तो सबसे पहले यहाँ पे दो contactor को यूज किया गया है इंटरलॉकिंग करने के लिए, ठीक है ना। और इंटरलॉकिंग में दो contactor चाहिए, ठीक है ना, या दो से ज़्यादा भी हो सकता है, ठीक है। तो यहाँ पे जो contactor है, contactor का नाम दिया हुआ है contactor वन और contactor टू। और यहाँ पे अगर आप देखेंगे तो यहाँ पे तीन पुश बटन, एस वन जो लिखा हुआ है ये एनसी पुश, पुश बटन है, एनसी पुश बटन का ये सिंबल है, ठीक है। और यहाँ पे अगर आप देखेंगे एस टू लिखा हुआ है, ठीक है, ये एस टू है, ये एन ओ का सिंबल है, ठीक है ना। आप देख रहे हैं यहाँ पे ए वाला जो स्विच है और ए वाला स्विच है, ये दोनों का सिंबल थोड़ा डिफरेंट है। तो ये एन ओ, एन ओ का जो एन ओ स्विच होता है उसका सिंबल है। और यहाँ पे एस थ्री लिखा हुआ है, ये भी N O switch push button का सिंबल है, ठीक है ना। अगर आप यहाँ पे देखेंगे तो इंडिकेटर कोई नहीं दिया हुआ है, ठीक, ठीक है ना। अगर आप यहाँ पे देखेंगे तो इंडिकेटर कोई नहीं दिया हुआ है और यहाँ पे कोई ब्रेकर का भी सिंबल नहीं दिया हुआ है। लेकिन हम इस ड्राइंग में हम जो एनिमेशन वीडियो हम बनाए हैं इसमें हम ब्रेकर और इंडिकेटर दोनों को यूज किए हैं, ठीक है। तो इंटरलॉकिंग कैसे करते हैं तो हम चलिए हम एनिमेशन के जरिए सीखते हैं। तो अगर हमारा वीडियो अच्छा लगेगा तो लाइक करिएगा, चैनल सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। तो सबसे पहले इस ड्राइंग में कौन से कौन सा इक्विपमेंट यूज हुआ है, एक एनसी पुश बटन और दो, दो एनओ पुश बटन और दो contactor, ठीक है ना। तो चलिए सबसे पहले हम उसी को करते हैं। यहाँ पे जैसे कि हमने बताया कि ड्राइंग में ब्रेकर का सिंबल नहीं है, लेकिन हमने फिर भी ब्रेकर को यूज किया हुआ है, और इंडिकेटर नहीं है लेकिन फिर भी हम इंडिकेटर को यूज किया हुआ है। इंडिकेटर को हमने इसलिए यूज किया हुआ है ताकि contactor अगर ऑन ऑफ हो तो इंडिकेटर के जरिए आपको मालूम चल जाए कि contactor ऑफ है या ऑन है, ठीक है ना। और यहाँ पे अगर आप देखेंगे जो एस वन है, जो रेड वाला जो ड्राइंग में था, ये एनसी पुश बटन था, और यहाँ पे S two N O push button है, और यहाँ पे एस थ्री है, ये एन ओ पुश बटन है, ठीक है ना। जो एस टू है, एस टू जो पुश बटन है ग्रीन वाला, हम contactor वन को ऑन ऑफ करने के लिए करेंगे, और जो एस थ्री है इसको हम contactor टू को ऑन ऑफ करने के लिए करेंगे। तो सबसे पहले हम चलिए हम इसको एनिमेशन अब ड्रॉ करते हैं। सबसे पहले हमको क्या करना पड़ता है, सबसे पहले हमें ब्रेकर से जो फेस वायर है उससे हम एक फेस वायर को लेंगे, और जो एस, एस वन जो स्विच है उसका जो इनकमिंग टर्मिनल है उसमें हमें कनेक्ट कर देना है। उसके बाद हमें क्या करना है, यहीं से एक आउटपुट वायर को निकालेंगे और जो एस टू जो स्विच बटन है इसमें हमें लाकर कनेक्ट कर देना है कुछ इस तरह से। उसके बाद हम यहीं से एक और वायर को उठाकर जो एस थ्री जो पुश बटन है हमें उसमें ले जाकर कुछ इस तरह से कनेक्ट कर देंगे, ठीक है ना। हम कुछ इस तरह से कनेक्ट करने के बाद अब हम क्या करेंगे, हम यहीं से S2 से एक वायर को निकालेंगे। जो S2 push button है उसका जो आउटपुट टर्मिनल है, जो contactor का जो NC टर्मिनल है, जो 21 नंबर टर्मिनल है contactor 2 का, उसमें हमें लाकर कुछ इस तरह से कनेक्ट कर देना है। और कनेक्ट करने के बाद हम क्या करेंगे, इसी contactor का contactor 2 का जो 22 नंबर टर्मिनल है, जो NC टर्मिनल है, हमें उससे एक वायर को उठाकर जो contactor 1 है उसका जो A1 जो टर्मिनल है, जो कॉइल का टर्मिनल है, हमें उसमें ले जाकर कनेक्ट कर देना है कुछ इस तरह से, ठीक है ना। उसके बाद हम क्या करेंगे, जो S1 जो पुश बटन है उसका जो आउटपुट जो टर्मिनल है उससे हम एक वायर को निकालेंगे वहाँ से, और जो contactor का जो NO टर्मिनल है 13 नंबर, हमें उसमें लाकर कनेक्ट कर देना है, ठीक है ना। कुछ इस तरह से हम कनेक्ट करेंगे। NO टर्मिनल में हम इसलिए कनेक्ट कर रहे हैं तो हमारा जो contactor है ये होल्ड हो सके ऑन ऑफ करने के लिए, यानी कि पुश बटन को अगर हम एक बार पुश कर देंगे, जो ग्रीन वाला पुश बटन है, एक contactor ऑन ही रहेगा, यानी रिलीज नहीं होगा, ठीक है ना। ऑफ करने के लिए जो रेड वाला बटन है एनसी पुश बटन, इसको हम अगर प्रेस करेंगे तो ये जो contactor है ऑफ हो जाएगा। उसके बाद हम क्या करेंगे, जो contactor 1 का जो A1 जो टर्मिनल है उससे एक वायर को निकालेंगे, जो contactor का 14 नंबर टर्मिनल है हमें उसमें लाकर कनेक्ट कर देना है। उसके बाद अब हमें क्या, उसके बाद अब हमें क्या करना है, यहीं से 14 नंबर टर्मिनल से एक वायर को उठाकर जो दूसरा NO पॉइंट है हमें उसमें लाके कनेक्ट कर देना है। उसके बाद जो ऊपर वाला NO पॉइंट है यानी 13 नंबर पॉइंट है, उससे एक वायर को निकालेंगे, जो यहाँ पे रेड वाला जो इंडिकेटर है उसमें हमें लाकर कुछ इस तरह से कनेक्ट कर देना है। हमें इसमें इसलिए कनेक्ट करना पड़ता है इंडिकेटर को, यानी जिस समय में हमारा contactor 1 ऑन रहेगा उस समय में हमारा जो रेड वाला लाइट है वो इंडिकेट करता रहेगा। अगर जिस समय में contactor 2 ऑन रहेगा उस समय में जो हमारा ग्रीन वाला लाइट है वो ऑन रहेगा, ताकि अगर हम दूर से भी देखें तो ये मालूम चले हमारा जो contactor है ये ऑन है, ठीक है ना। अब उसके बाद हम क्या करते हैं, उसके बाद हमें S3 जो स्विच है, पुश बटन है, उसका जो आउटपुट टर्मिनल है हमें उससे एक वायर को उठाना है, जो contactor 1 का जो NC पॉइंट है हमें उसमें लाकर कनेक्ट कर देना है, यानी 21 नंबर टर्मिनल में, ठीक है ना। उसके बाद हम क्या करेंगे, contactor 1 का जो 22 नंबर टर्मिनल है NC टर्मिनल, उससे हम एक वायर को उठाएंगे, यहाँ से एक वायर को उठाकर और contactor 2 का जो A1 जो टर्मिनल है कॉइल का, उसमें हमें लाकर कुछ इस तरह से कनेक्ट कर देना है, ठीक है ना। इस तरह से कनेक्ट करने के बाद अब हम क्या करेंगे, यहाँ पे आप देख रहे हैं जो contactor 1 है, contactor 1 का जो 13 नंबर जो टर्मिनल है, जो NO टर्मिनल है, जहाँ पे वायर यहाँ से आके कनेक्ट हुआ है, जो S1 का जो आउटपुट टर्मिनल है यहाँ से आकर यहाँ पे कनेक्ट हुआ है, ठीक है ना। अब हम क्या करेंगे, यही 13 नंबर टर्मिनल से एक वायर को उठाकर हम contactor 2 का जो 13 नंबर टर्मिनल है उसमें हमें लाकर कनेक्ट कर देना। अब हम क्या करेंगे, जो 2 नंबर जो contactor है इसका जो A1 जो टर्मिनल है हमें उससे एक वायर को उठाना है और 14 नंबर जो टर्मिनल है यहाँ पे NO टर्मिनल, उसमें हमें लाकर कनेक्ट कर देना है कुछ इस तरह से। अब हम क्या करेंगे, इसी चौदह नंबर टर्मिनल से, एनओ टर्मिनल से एक वायर को यहाँ पे जो दूसरा एनओ पॉइंट है यहाँ यहाँ पे बगल में, यहाँ पे हमें लाके कनेक्ट कर देना है। यहाँ पे चौदह number terminal NO point terminal. उसके बाद अब हमें क्या करना है, यहाँ पे जो तेरह नंबर टर्मिनल है एनओ टर्मिनल ऊपर की तरफ, यहाँ से एक वायर को उठाएंगे। वायर को उठाने के बाद हम क्या करेंगे, जो ग्रीन वाला जो इंडिकेटर है हमें उसमें ले जाकर कुछ इस तरह से कनेक्ट कर देना है, ठीक है ना। उसके बाद जो हमारा बारी आता है वो आता है अब neutral का, ठीक है ना। तो अब हम क्या करेंगे, हम इसी ब्रेकर से एक neutral वायर को उठाएंगे। neutral वायर को उठाने के बाद हम क्या करेंगे, जो contactor और जो लाइट में neutral कनेक्ट होगा हम यहाँ पे कनेक्ट कर देंगे, ठीक है ना। हम ग्रीन वाला जो इंडिकेटर है हम यहाँ पे neutral वायर को कनेक्ट करते हैं। उसके बाद अब हमें रेड वाला जो इंडिकेटर है अब हमें इसमें neutral वायर को कनेक्ट करना है। अब हमें जो बारी आता है contactor वन और contactor टू में neutral वायर को कनेक्ट करने के लिए। neutral वायर को कहाँ पे कनेक्ट कर, करते हैं तो अब हम ये देखते हैं। neutral वायर को हम neutral वायर को जो contactor का ए ए टू जो टर्मिनल है हमें उसमें कनेक्ट, दोनों टर्मिनल में कुछ इस तरह से neutral वायर कनेक्ट कर दिए, ठीक है। थोड़ा सा हम इंटरलॉकिंग के बारे में समझा देते हैं। इंटरलॉकिंग अगर आप यहाँ पे देखते हैं, एस टू जो एस टू जो पुश बटन है, एस टू पुश बटन को हमने contactor वन को ऑन ऑफ कर देखेंगे। जो एस टू जो पुश बटन है, हम एस टू पुश बटन को contactor वन को ऑन ऑफ करने के लिए किया है, लेकिन इसका जो आउटपुट वायर है वो contactor टू से होते हुए contactor वन का जो कॉइल का जो टर्मिनल है ए वन उसमें आ रहा है। यानी कि अगर हमारा ये जो contactor है, अगर किसी भी सिचुएशन में एक contactor ऑन हो गया, ठीक है ना, जैसे कि अगर हम देखते हैं अगर contactor वन को अगर ऑन करना है तो हम यहाँ से पुश बटन को दबाएंगे तो हमारा यहाँ पे होते हुए एनसी से होते हुए पावर सप्लाई contactor वन का जो ए वन टर्मिनल है इसमें आ जाएगा, ठीक है। तो ये contactor वन ऑन हो गया। अब यहाँ पे जो एनसी जो टर्मिनल है contactor वन का इक्कीस और बाईस नंबर जो टर्मिनल है, ये टर्मिनल एनओ बन जाता है, ठीक है ना, और जो एनओ टर्मिनल होता है वो एनसी बन जाता है, ठीक है। तो हम सबसे पहले देखते हैं एनसी के बारे में, ठीक है ना। जिस समय में हमारा एक नंबर जो contactor ऑन रहेगा तो हमारा जो एनसी टर्मिनल है ये एनओ हो जाएगा, ठीक है। अगर कोई बंदा आकर जो एस थ्री पुश बटन है अगर इसको आकर यहाँ से दबाता है तो इसका जो पावर सप्लाई है यहाँ से आकर यहीं पे रुक जाएगा, यानी कि हमारा पावर सप्लाई यहाँ से आउट आउट नहीं होगा contactor टू को ऑन करने के लिए, ठीक है ना। तो इस सिचुएशन में अगर हमारा contactor एक contactor ऑन होता है तो हम किसी दूसरे contactor को ऑन नहीं कर सकते हैं। ऑन हम उसी टाइम में कर सकते हैं जो हमारा एक नंबर contactor है, अगर ऑन है तो हम इसको रेड वाले पुश बटन से ऑफ करेंगे, उसके बाद हम थ्री पुश बटन को दबाकर हम contactor टू को ऑन कर सकते हैं। अगर contactor टू ऑन है तो contactor वन को ऑन नहीं कर सकते हैं, ठीक है ना। इसको हम यूज करते हैं जैसे फॉरवर्ड बैकवर्ड जो मोटर चलाना होता है उसमें, ठीक है ना।
अगर थ्री फेज का सप्लाई है तो हम उसमें यूज करते हैं। अगर जैसे कि यहाँ पे अगर देख रहे हैं दो दो contactor है, हम इसको DOL Starter में भी कनेक्ट कर सकते हैं दो सेपरेट सेपरेट मोटर चलाने के लिए, ठीक है ना। तो अगर हमारे वीडियो अच्छा लगा हो तो हमारे वीडियो को लाइक करिएगा और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो चैनल को अभी सब्सक्राइब कर लीजिए। चलिए हम वीडियो को एंड करते हैं।